आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मैथ्स का एक छोटा सा बट मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, कैसे अपन एंगल रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करें। तो इसको अपन एक प्रॉपर एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले अपन एक बेसिक जानते हैं। देखिए आपके पास ये सर्कल है, तो जो सर्कल का टोटल एंगल होता है कितना होता है आपका 360 डिग्री। अगर अपन 360 को लिखें रेडियन में तो वो होता है आपका 2 pi radian, 2 pi radian. Simply अपन इसको सॉल्व करें 2 1 पे, तो ये हो जाएगा आपका 180 degree is equal to pi radian. इसको चाहें तो अपन ऐसे भी लिख सकते हैं pi radian is equal to 180 degree. तो बेसिकली ये आपका रिलेशन होता है बिटवीन रेडियन एंड डिग्री। तो इस रिलेशन या बोल लीजिए फार्मूला की मदद से अपन क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे रेडियन टू डिग्री। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह से नए नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए अपन देखते हैं कैसे 6 रेडियन को कन्वर्ट करेंगे डिग्री में। तो अपन यहाँ पर एक एग्जांपल लिए हुए हैं 6 रेडियन, उसको अपन कन्वर्ट करेंगे इन अ डिग्री। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ से तो अपने पास जो बेसिक रिलेशन था pi radian is equal to क्या था, pi radian is equal to 180 degree. अपन को क्या करना है, 6 रेडियन को कन्वर्ट करना है डिग्री में। तो इसके लिए क्या करेंगे अपन, यहाँ पे 1 रेडियन की वैल्यू निकाल लेंगे। तो 1 रेडियन is equal to कितना हो जाएगा, 1 रेडियन is equal to हो जाएगा आपका 180 डिग्री डिवाइड बाई पाई। तो जब ये 1 रेडियन की वैल्यू इतना है, अपन को 6 रेडियन की वैल्यू फाइंड करना है, तो क्या करेंगे अपन, यहाँ भी 6 का मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी 6 का मल्टीप्लाई करेंगे। यानी सिंपली अपन लिख सकते हैं इसको 6 radian is equal to 180 degree divide by pi into 6। तो बेसिकली ये अब आंसर आपका किस में आ रहा है, आपका डिग्री में आ रहा है। ये किस में आएगा आपका डिग्री में। तो ये कन्वर्जन हो रहा है आपका बिट किस में, रेडियन से डिग्री में। चलिए आगे देखते हैं क्या करेंगे इसको। तो fix radian is equal to क्या हो जाएगा, देखिए fix radian is equal to हो जाएगा आपका, देखिए 180 degree into 6 divide by pi. Pi की वैल्यू अपन क्या होता है, पाई की वैल्यू जानते हैं ना अपन, 22/7। इसको लिख देंगे यहाँ पर, देखिए 22/7 में लिख दूंगा तो 7 यहाँ पर चला जाएगा। अब क्या करूँगा, देखो सॉल्व करूँगा इसको, क्या हो जाएगा, 2 के टेबल में चला जाएगा, 2 फिर ये 3 बार गया और ये 11 हो जाएगा। अब देखो मैं मल्टीप्लाई भी करता हूँ 7 में, तो 180 इंटू 3, तो 180 इंटू 3 करेंगे तो अपने को मिलेगा 54, 554 इंटू 7 डिवाइड बाई 11। इसको मैं और सॉल्व कर लेता हूँ, देखो क्या हो जाएगा आपका 7 0 क्या हो जाएगा आपका 7 पे ये 0 हो गया, फिर यहाँ पर 28 का 8 बचेगा, फिर 50 35 37, तो 37 डिवाइड बाई 11, ये आपका डिग्री में आया हुआ है अभी, बट अपन इसको पूरा सॉल्व करेंगे, ठीक है। बाकी देखिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं 3780 डिवाइड बाई 11। अब इसको देखिए अपन सॉल्व करेंगे, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे, मतलब सॉल्व तो कर ही रहे हैं, आगे स्टेप में और क्या आएगा देखिए यहाँ पर इक्वल टू इक्वल मतलब 6 रेडियन की इक्वल है वो। 11 के टेबल में इसको देखिए डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, 11 3 जा, पहले तो 3 जा, 11 3 जा कितना हो जाएगा 33, तो यहाँ पे बचा 4 यानी 48, तो 11 4 जा 44 बचा फिर 4, तो फिर आपका कितना हो जाएगा, फिर 40 हो जाएगा, 40 मतलब कि ये आपका 3, तो यहाँ पे बचेगा 7, तो जो रिमाइंडर बचा वो यहाँ पर है और जो डिवाइड की थी 11 का वो यहाँ पर है। तो बस ये वाले फॉर्म में आपको लिखना है, होल नंबर के फॉर्म में, ठीक है। 11 के टेबल में आपका इतने टाइम, 11 के टेबल में ये इतने टाइम जाएगा, इतने बार ये भाग होगा, इससे डिवाइड होगा और 7 रिमाइंडर होगा, तो रिमाइंडर उसको ऐसे फॉर्म में लिखना है, ठीक है। इसको देखो मैं ऐसे लिख सकता हूँ चाहूँ तो 343, ये तो डिग्री में आ रहा है ना, अपन बताए थे ये किस में आंसर है, डिग्री में, तो ये डिग्री मैं इसको लिख लूँगा प्लस 7/11 और ये भी है आपका डिग्री में, ठीक है। ये आपका क्या हो गया डिग्री में। अब देखिए आपको यहाँ पर एक चीज़ समझना है, अपन जानते हैं क्या कि 1 डिग्री is equal to क्या होता है, 1 डिग्री is equal to कितना होता है आपका, 1 डिग्री is equal to 60 minute होता है। 1 डिग्री is equal to क्या होता है 60 मिनट। तो ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए कि 1 डिग्री is equal to कितना होता है 60 मिनट। तो अपन क्या करेंगे, इस डिग्री को क्या कर देंगे, मिनट में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। ये आपका याद रखना है। तो चलिए करते हैं इसको कन्वर्ट। देखिए कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका 343 डिग्री प्लस 60 का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब तो 7/11 इंटू 60। फिर जब 60 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये मिनट में आ जाएगा, ये आपका मिनट हो गया, मिनट का वो सिंबल है, ठीक है, डैश लगा देंगे। आगे सॉल्व करते हैं, देखिए 343 डिग्री प्लस सॉल्व करें कितना हो जाएगा ये 7 6 जा 42, 420, 420 डिवाइड बाई 11। ये किस में चल रहा है आपका, ये चल रहा है आपका मिनट में। इसको और सॉल्व करते हैं, देखिए 343 डिग्री प्लस, चलिए डिवाइड करते हैं इसको, देखिए क्या हो जाएगा, 42 से करेंगे 11 का तो 11 यानी 11 1 11, 11 3 33, तो यहाँ पर 3 आ जाएगा 33, और यहाँ पर आपका है 42, तो कितना बचा आपका, देखिए ये 42 है, 33 उसको डिवाइड किया है तो कितना बचा वहाँ पे 7, यहाँ पे 9, तो 9 बच गया, 9 मतलब कि 0 भी है तो 90 बन जाएगा, तो 11 8 88, 11 8 कितना हो जाएगा 88, 11 8 जा 88। अब बचा कितना है आपके पास 2, तो 2 रिमेनिंग है, यहाँ ऐसे लिखेंगे 2 रिमेनिंग, ठीक है, 2 रिमेनिंग डिवाइड बाई 11, ये भी सब ठीक है, 2 रिमेनिंग डिवाइड बाई 11। तो इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं हम चाहें तो। देखो 343 डिग्री प्लस इसको क्या कर सकते हैं अपन 38, सॉरी ये मिनट है आपका, मिनट में था, ये मिनट है, 38 मिनट। इसको और क्या कर सकते हैं, देखो प्लस करके लिख देते हैं, यहाँ पर प्लस कर देंगे, यहाँ लिख देंगे 2/11, क्या हो जाएगा आपका ये मिनट, अभी तक मिनट में है ना, वो मिनट में चल रहा है आपका। अब देखिए आगे सॉल्व करेंगे, उसके बाद क्या सॉल्व करेंगे, इधर को मैं मिटा दे रहा हूँ, अपन कन्वर्ट कर रहे हैं। आगे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर कितना आ चुका है अपना 343 डिग्री प्लस 38 आपका मिनट। अब वहाँ पर जो मिनट है, ठीक है, उस मिनट को अपन क्या करेंगे, चलिए एक बार क्वेश्चन को ही लिख देते हैं। मिनट को अपन क्या करेंगे, देखिए मिनट का फार्मूला क्या होता है, अपन जानते हैं कि जो आपका, ठीक है, 1 मिनट is equal to 60 second होता है। 1 मिनट is equal to क्या होता है, 60 second. 1 minute is equal to क्या होता है, 60 सेकेंड होता है। तो यहाँ पर इसको अप्लाई करेंगे, मतलब कि अब जो मिनट है ना उसको सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे, तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ हो जाएगा 2 into 60 divide by 11, फिर ये हो जाएगा आपका सेकेंड में, सेकेंड का सिंबल क्या है, डबल डैश, ये वाला। अब सॉल्व करते देखिए कितना हो जाएगा, 343 डिग्री प्लस 38 मिनट प्लस ये हो जाएगा 120 डिवाइड बाई 11, ये किस में चल रहा है आपका, मिनट में, तो मिनट में लिखेंगे, सॉल्व करेंगे इसको। देखिए 343 degree plus 38 minute plus, solve करते हैं देखिए इसका 11 के टेबल में 120 कब आएगा, तो 11 दहम 110 होता है, तो 11 दहम हो जाएगा 10, 10 बार गया, ठीक है, 120 लिखा है ना, तो 11 दहम कितना हो जाएगा 110। फिर देखिए कितना हो जाएगा, 10 बचा है ना वहाँ पर, 10 मतलब 100 हो गया, तो 11 नहीं है 99, और बाकी नहीं करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका मिनट। तो अपन इसको देखिए ये उसका फाइनल आंसर हो जाएगा। अपन इसको तो ये आपका 343 डिग्री 38 मिनट 10.9 सेकेंड, तो इसका फाइनल सॉल्यूशन हो गया। इसको अपन देखो क्या लिखेंगे, 343 डिग्री 38 मिनट एंड 10.9 सेकेंड, या फिर इसको सिंपली अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, हो पूरा कर देंगे तो क्या हो जाएगा 343 डिग्री 38 मिनट 10.9 है, that is similar to 11, तो क्या कर देंगे 11 सेकेंड। तो ये दोनों अपन लिख सकते हैं, ये इसका कन्वर्जन हो जाएगा। तो इस तरह से अपन ने क्या कर दिया, रेडियन से कन्वर्ट कर दिया किसमें, डिग्री में। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए, ताकि आपको इसी तरह से नए नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के tata bye bye, good day, have a nice day.